हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप इस वीडियों पर बात करेंगे MI vs KKR Dream 11 प्रेडिक्शन के बारे में यारी मुंबई कॉलकटा का मैच है दोस्तों दोनों टीम्स आप देखोंगे पिछले मैचेज में एकदम विपरीज सिचुएशन से आ रही है मुंबई हार के आ रही है कॉलकटा बढ़िया करके आ रही है और ये मैच भी दोस्तों दोनों टीम्स के लिए बड़ा ही जरूरी है लास्ट येर अगर आप देखोंगे तो ये टीम का एक मैच वो था वेंकटेश हैयर ने एक सो चारन मारे थे इशान किशन ने हाफ सेंचरी लेकिन फिर भी मुंबई जिती थी एक सो चार भी हाफ पे कर दिया था मुंबई ने पार हाला कि इस साल सीचुएशन थोड़ी ऐसी चल रहे है कि मुंबई हार रही है लेकिन नास्ट येर की ड्रीम टीम अब हम देखरे हैं जो मैच आपको देखरे को मिला था पिछले साल का 16 एपरिल 2023 को मैच नमबर 22 इपियल का दुवान यान सेन उस मैच में मुंबई से खेले थे अब तो यह IPL में है नहीं शार्द उल्ठाक और चन्हीं में चले गए हैं जो लास्ट येर कॉलकता में थे और रितिक शौकीन भी आपको खेलते नहीं दिख रहे बाकी के ड्रीम टीम में आपको प्लेयर्स देख लेने है मुंबई के अच्छे खासे बैटर्स आये थे और ध्यान ये रखिएगा वरुन चकरवर्ति और सुयष शर्मा कॉलकता के स्पिनर्स गेम में आए थे लेकिन ये मैच कहां पे है वांखडे में जहां पर पेईसर्स का गेम चलेगा तो ड्रीम टीम जरूर देखो लेकिन एक लाग या दो लाग तो सोच से विनिंग होगी कॉपीवाजी से नहीं वही आपको स्किल यहां देने आता हूं स्किल प्लस लग दोनों चाहिए ग्रेंडिक बिन करने के लिए लेकिन स्किल वला पोर्शन जो हम करेंगे दोस्तों अगर आप टेलीग्राम में नहीं सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब के साथ एक आएगा बेल आइकन वो भी प्रेस करिए और नोटिफिकेशन का बटन भी करिए ताकि जितनी मैं वीडियो जालू सबसे पहले आप देख पाए अब दोस्तों मैं आगे बढ़ना चाहूंगा यह यह मेरे साब से मुंबई की लाइनप रहेगी इस मैच में अगर मुंबई कोई चेंज नहीं करती इंपक्ट बोलर खेल रहे है नुमान तुशारा इंपक्ट बैटर के तौर पे खेल रहे है सूरे कुमार यादव लेकिन एक हाई रिस्क टीम यह भी बन सकती है दोनों को ए एक चेंज दिख रहे हो सकता है एक नई बोलर आपको खेलते दिख जाए जो अपने पिछले डिमेस्टिक मैच में चार विकेट निकाले थे गुजरात के सामने बिहार से खेलता लड़का साकिव उसायर और वोम-प में बहुत अच्छी औरकर जाला था कॉलकता के बड़े आपको खेलते दिख जाए या फिर एक और विकल्प है चेतन सकारिया अगर टीम खेलाना चाहे बट मुझे लगता है साकीब उसायर इस मैच में आपको डेब्यू करते दिख सकते है आई पिल दोजा चौबिस में यह खिलाड़ी के बारे में नहीं पता तो स्मोली वीडिय जादा चेंजिस उमीद नहीं कर रहा है ठीक है अब मैं अगर बढ़ू आगे तो Grand League के CVC एक तो Salt जो की बहुत अच्छा खेल रहे है नरायन जो कि ऑस्पिन भी करेंगे बल्ले बाजी भी हाला कि बूमरा की सामने असान नहीं होगा बल्ला चलाना बट ऑस्पिन इनकी काफ हिटर भी है और बोलिंग भी करते हैं बल्ले से मुंबई के सूरे कुमार यादव गेंस है जस्परी धूमरा और लास्ट मेंच मेंच में इन्होंने 50 मारे थी हैट टू एडवे इशान किशन ठीक है यह आपके बेस्ट हो सकते हैं CVC अब डिफरेंशल्स की बात करते हैं अं इनको मुखा मिलना चाहिए ज्यादा बल्लेवाजी का मुहमद अभी और यहीं काफी लेटेश और इंकू नरायन भी है यदि बाइट चास ती तिश्राना आ जाते हैं वह भी लेटी तो इनकी ऑफब्रेक कामा सकती है वेबा वरोडा जो की स्विंग काफी अच्छा कर रह और नुवान दुशारा जो की मेरे साफ से स्मोल लिक के भी अच्छे डिफरेंशल है लास्ट मेंच में एक ही विकेट निका रहे थे बड़ बोलर अच्छे हैं और मुंबई पास इतना स्कोर भी नहीं था कि प्रेशर बना पाती इसलिए स्रिफ एक विकेट मिली यदी एक रसल और पांडिया एक अच्छे फेंटेसी परफॉर्मेंस के साफ से पॉइंट देता दिख जाएगा क्योंकि दोनों ही और मुंबई के पेसर जैसा कि मैंने बताया नरायन को तंग करेंगे मुझे लगता है गेम में भी आएंगे नुवान दुशारा कोट्जिया हाद भी पेस जालते हैं बाकि बूमरा तो किंग है ठीक है स्टार्क को स्टार्ट में स्विंग मिलेगी अर्ली और मेभी शायद वो वेंखडे पर अपना बेस्ट देते दिख जाए विकेट आएगा या नहीं कहना मुश्किल है बड़ जैसे चौके चक्के वो खा रहे हैं शायद सटार्ट में यहां पे नाख आयें क्योंकि यहां पे सुइंग होगी नहीं गेन और अगर कंट्रोल में डालते हैं स्टार्क तो वो काफी अच्छा कर सकते हैं बॉल्ट से प्रेड़ना ले सकते हैं जो यहां पे बॉल्ट ने लेफ्ट वास्ट ने बोलिंग करी शायद तो आप कुछ मेरी dream teams देखने वाले हो, जो grand league के लिए रहेंगी, पहला है simple best bowler, best better combination, Mumbai के best bowler, मेरे को जो better लगते हैं, वो है सूर्या, और bowler लगते हैं, बूम्रा, उनको मैंने रखा है, साथ मुंबाई की तिकडी Pacers की रखी है, कोट्जिया तुशारा बूम्रा को रखा है, स्टार्क को भी रखा है, स्टार्क को रखा है, तो स्टार्ट में swing होगी, तो कोई ना कोई drop होगा, main batter, इशान किशन इसमें drop है, स्टार्क नहीं, इशान किशन को world cup 2000 का, जो हुमारा पिछला world cup है, 2023 का, बंडे world cup, उसमें पहली game पे out किया था, जीरो मारते इशान किशन न मैंने इसमें back किया है, CVC, इशान किशन को रखा जरूर है, ताकि ये catchy stopping से जीतरे point दे दे, उसके बाद ये दोनों से सारा target मुझे chase चाहिए, जो मुंबई के ground पे दोनों कर भी सकते हैं, मुंबई के ही सारे गेंदबाज रखे है, इसमें मैंने हार्दिक को नहीं रखा, क् अगर आपको लगता है, बोलिंग से आउट कर जाएंगे, तो आप रख सकते हो, बाकी मैंने आप नरायन को, रसल को, अयर को और सौल्ट को रखा है, ताकि रंस करे, इशान किशन एक लेफ्ट हेंडर है, वो मैं उम्मीद करूं कि नरायन अपने छटे साथ वे ओंवर या इवन पांच यहों और कईबर डालने आजाते हैं, तो इशान किशन को आउट कर दे, तब तक इशान 22 मारे भले ही एक आदा कैच टम करे, ड्रीम टीम में आना जरूरी है, टॉप 3 के तुरू सारा चेस बांगा है, इसलिए मैंने मुंबई के ज़्यादा बोलर रखे हैं, जब मैं चारों पहले की तीन ही सारा चेस कर दे, एक ही विकट गई ना फिर मुंबई की, क्योंकि अगर इशान की शन आउट वर तो यह दोनों नौट ओर जाए, बड़ा स्कूर करे चाहता हूँ, इशान की विकट के लिए नरायन को रखा, बाकी कॉलकता की विकट के और हार्दिक भी तो पेस डालते हैं, कैपटन सी देदी उनको विद बैट भी काम आपते हैं, अगर आप देखोगे इशान की विकट के लिए, यहां पे इन फैक्ट रोहित की विकट के लिए स्टार को रखा, इशान सूर्य और तिलक को रखा स्कोरिंग के लिए, यदि आ तो मैंने उनके आगे स्टार को एक वेपन माना है, बाकि अगर आप देखोगे मुंबई की पेस पे काफी गेम हार्दिक और कोट्जिया, दोनों पेसर से हैं, साथ पे बूमरा और तुशारा भी, अब आप दोस्तों देख रहे हो एक स्टेश 22 जहां पे आपको खेलना चा मिलेगा, पूरा आपका है, अपसको आप इस्तमाल भी कर सकते हो, बहुत अच्छी अप्लिकेशन है, जरूर खेल के देखें, मैं दोस्तों आगे बनना चाहूंगा बाकी कॉंबिनेशन पे, हमारा कॉंबिनेशन है नरायन कॉंटियूस, यह एक्शली बैलेंस्ट कॉंबिन आपको मैंने कैप्टन सी दे के रिस्क लिया है, इस कॉंबिनेशन में, बैलेंस्टीम है, वाइस कैप्टन मैंने किया हार्दिक को दोनों और राउंडर है, नभी और असल को भी रखाया, इसमें नभी का काम क्या रहेगा, सामने कॉल किता के लेफ्ट हेंडर वेंकटेश ड्रॉप है, ठीक है, यहां रिंकु सिंग भी ड्रॉप है, वैसे रिंकु काफी नीचे ही आ रहे है, बट क्या पता नरायन जो की ऑफब्रेक है, खुद बढ़ है, तो लेफ्ट हैं बैटर ऑफब्रेक पे ही आउट हो जाए, वैसे कम चांस है कि नभी को स्टार्ट में अच्छे का से और राउंडर्स रखे है, टीम के में बोलर्स रखे है, श्रिय सेयर, सूर्य तिलक उनको रखा है, जहां स्टार्क है, अगेन रोहित मेरी टीम साब को ड्रॉप दिख रहे है, अभी ये कॉम्मिनेशन, इसमें भी कुछ वैसे रहेगा, स्टार्क है, रोहित ड्रॉप करने के बाद, जो स्कोरिंग मुझे चाहिए, अगेन वही तीन पेर है, इशान, किशन, सूर्य, तिलक, अगर आप इशान की जगर रोहित चाओ कर सकते हो, ये टोटल कॉलकता फेवर में है, जहां वेंकटेश अयर को भी रखा है, एक्चली आप इशान और रोहि कॉलकता के कप्तार हो, लेकिन लोकली ये मुंबाई के लिए बहुत क्रिकेट खेले है, तो मैंने दोनों कॉलकता के बैटर स्कोर रखा, रिंकु सिंग भी इस केस में फिनिशिंग दे सकते है, अगर अयर प्लैटफॉर्म दे दे, सॉल्ट को रखा है, इसमें अगेन मेरी तीम में आपको स्टार्क तो देखने को मिली नहीं रहे, लेकिन किशन भी ड्रॉप है. अब किशन ड्रॉप है तो क्यो ड्रॉप है, यार स्टार तो लिए नहीं, वैवाव अरोडा है मेरे भाई, जो सेकेंड ओवर करते है, तो वैवावर वरोडा की भी स्विंग इंदब कॉमिनेशन है क्योंकि मेरे साथ से सॉल्ट और किषन एक तो फेल हो गाई दोनों भी हो सकते हैं बट मैंने दोनों विकेट कीपर में यह समझा कैलकुलेटिव मैं गया क्या दोनों विकेट कीपर है कैसी स्टंपिंग करते हैं दोनों और जो आई पे चल रही है ओपनर्स धमा पांडया और अरसल नरायन यादव अयर और तिलक वर्मा सब स्कोरिंग कर सकते हैं बोलिंग में भूमरा और तुशारा को लेने हैं आप ले सकते हो कोई दिक्कत नहीं है अब ये दोनों और रॉंडर्स को बैक किया हार्दिक और रसल को दोनों मीडियम पेस दोनों और अगें मुंबई की यहां पर तिकडी है पेस की मेरे को लगता है यहां रोहिट ड्रॉप है स्टार्क इन है यहां पर आप देखोगे सॉल्ट और यह हैं अगें कॉलकता के दो बल्लेबास इशान और सूरय तिलक को भी नहीं रखा जो बड़ा रिसक है नरायन आवब्रेक उनके सामने आ सकते हैं तिलक ने जनरली अच्छा क्या यहां मैंने तिलक पर रिसक लिया है अगले केस में यह फुल रिसकी टीम है पूरी स्टार्क जिनका टोटल आउट-अफों है उनको वाइस केप्टन किया मैंने भाई रोहित को भी ड्रॉप किया इस केस में मैंने लेकिन जो देखने वाली बात है सूर्य भाई वांडाउन इनको बैक किया है तिलक को सीधा कैप्टन किया है बहुत बार ऐसा हो रहा है कि तिलक की आके गेम बचा रहे हैं मुंबई की पिछले मैच में भी बचा लेते बड़ रन आउट हो गए थे ठीक है तो तिलक वर्मा को हुमने कैप्टन सी दे दी इनसे बड़ा स्कोर चाहिए अर्ली विकेट स्टार्क से चाहिए लेकिन उसके बाद तिलक की इतनी अच्छी स्कोरिंग हो सूर्य का कॉंट्रिबूशन रहे हार्दिक का कॉंट्रिबूशन रहे 170-180 मुंबई पार करे और अपने पेसर्स की तिक समझ में आए कुछ अच्छा डिफरेंट ट्राइ करेंगे लॉजिक से जाएंगे स्केल से जाएंगे जो इस वीडियो में कोशिश करते हैं कवर करने की यदि आप टेलिग्राम में नहीं जुड़ है लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में पांच लाक लोग जुड